नमस्कार दोस्तों, साथियों, Vinayak Competition Classes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम प्रस्तुत कर रहे हैं जैव विविधता का पार्ट सात। पिछले भाग में आपने जैव विविधता से संबंधित कुछ परीक्षा उपयोगी तथ्यों के बारे में जाना था। उनमें उन तथ्यों को आपको हमेशा से अपने ध्यान में रखना है। जैसे सारगेसम नामक घास कहाँ पाई जाती है, तो आपने बताया था सारगेसो सागर में। लक्षद्वीप समूह किस प्रकार का द्वीप समूह है, तो आपको अब ये जानकारी होनी चाहिए कि लक्षद्वीप समूह कोरल मूंगा द्वीप है। प्रवाल या मूंगा जिसको हम लोग जानते हैं किस संघ के जीव है, तो आपने सिलेंट्रेटा इसको कहा था जी। प्रवाल संगठन का मुख्य पदार्थ क्या है, तो कैल्शियम कार्बोनेट प्रवाल संगठन का मुख्य पदार्थ है। और सबसे ज़्यादा किस देश के वनों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, तो आपको पता होना चाहिए कि ब्राज़ील के, ब्राज़ील में सर्वाधिक जो है जैव विविधता पाई जाती है। सबसे ज़्यादा संकटापन्न जीव जो संकट में के एकदम निकट हैं, ऐसे जीव किस देश में सबसे ज़्यादा हैं, तो IUCN की रिपोर्ट के अनुसार संकटापन्न जीव सबसे ज़्यादा भारत में हैं। आइए और एक चीज़ और आपको ध्यान में रखना पड़ेगा तथ्य को कि जैव विविधता की संधि कब से प्रभावी हुई है, तो जैव विविधता की संधि उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे से हमारे देश में प्रभावी हो गई है। यह जैव विविधता के पार्ट छः में इन सब चीज़ों का आपने अध्ययन कर लिया और आज प्रस्तुत है जैव विविधता का पार्ट सात। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि अमेरिका से जब गेहूं मंगाया गया था तो उसके साथ कांग्रेस घास या गाजर घास या पार्थेनियम हिस्टोफेरेसन नामक एक ऐसा खरपतवार आया है जो कि एलर्जी फैलाता है, खुजली होती है और ये अन्य खेतों को ये बंजर बना देगा। अक्सर ये खेत के किनारे, मेड़ियों के किनारे लंबी लंबी गाजर जैसी पतली पतली पत्तियों वाली और सफ़ेद रंग के बीज को लेकर के घास उगती हुई आपको दिख जाएगी, गाजर घास जिसको कहते हैं, इसको कांग्रेस घास भी कहते हैं। इसको आप ध्यान रखिएगा, यह एक विदेशी प्रजाति थी जो गेहूं के साथ आई और स्थानीय प्रजातियों के लिए खतरा बन गई है। इसी तरह जलकुंभी और लेंटाना के बारे में भी कहा जाता है। आइए आज प्रस्तुत है जैव विविधता का पार्ट सात। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि जैव विविधता, जैव विविधता का शोर इतना ज़्यादा है तो आखिर में इस जैव विविधता का महत्व क्या है। सभी लोग जान जाइए साथियों कि जैव विविधता ही पृथ्वी पर मानव जीवन का आधार है। मैं फिर से बोलता हूँ इस लाइन को कि जैव विविधता पृथ्वी पर जीवन का आधार है, चाहे जीव जंतु पेड़ पौधे, इस सब का आधार क्या है, जैव विविधता। सभी जीव एक दूसरे पर किसी न किसी माध्यम से निर्भर हैं। अगर ये जीव नष्ट होते हैं तो मानव के जीवन पर, जीवों के जीवन पर एक खतरा सा मंडराने लगता है। तो पहली लाइन मैंने इससे इसकी लिखी है कि जैव विविधता पृथ्वी पर जीवन का आधार है। जैव विविधता नष्ट हो जाएगी तो पृथ्वी पर से जीवन ही नष्ट हो जाएगा। जैव विविधता करती क्या है? तो जैव विविधता मृदा निर्माण, मृदा अपरदन की रोकथाम, है ना, मृदा निर्माण समझ रहे मिट्टी का बनना और उसका जो क्षय होता है उसकी रोकथाम करती है। अपशिष्टों, जो भी गंदगी आप निकालते हैं उनका पुनः चक्रण और सस्य परागण जो है करके मानव के अस्तित्व को बनाए रखे हुए है। पर्यावरण के अस्तित्व के लिए जैव विविधता को सुरक्षित रखना नितांत आवश्यक है। अगर आप चाहते हैं कि आपके आसपास का पर्यावरण सुरक्षित रहे तो आप अपने आसपास के पर्यावरण की जो जैव विविधता है, तरह तरह के जीव जंतु, तरह तरह के पेड़ पौधे, उन्हें नष्ट होने से बचाइए। किसी भी जैविक प्रजाति का अंधाधुंध दोहन न करें, उन्हें नष्ट न करें, उन्हें नुकसान न पहुंचाएं। हमारे देश में या पूरी दुनिया से जैव विविधता बहुत तेज़ी से नष्ट हो रही है। मानव ने अपने हित साधन के लिए, अपने उपयोग के लिए जीवों का, जंतुओं का, पेड़ पौधों का इतना तेज़ी से नाश किया है कि अब उसी के अस्तित्व पर खतरा खतरा मंडराने लगा है। वुहान शहर से निकला कोरोना या कोविड नाइन्टीन की जो बीमारी थी वो क्या था? मानव की भूख की वासना, उसने जीवों को खाने पर भ्रूण निकाल के खाना, चमगादड़ का जूस पीना, किसी न किसी तरीके से यह वायरस चमगादड़ से मानव शरीर में आया और पूरी दुनिया के लिए खतरा बन गया है। अगर हम साथ प्रकृति के नियमों को अपनाते तो ऐसी विभीषिका हमें देखने को नहीं मिलती। आइए हम लोग बात करते हैं विषयांतर न होते हुए कि जैव विविधता में कमी का क्या कारण है। जैव विविधता में जो तेज़ी से दुनिया में ह्रास हो रही है, है ना, उसमें कमी का कारण। आप अगर आप ध्यान दीजिए दीजिएगा साथियों, तो अभी आज के आपके आसपास के ऐसे तमाम छोटे मोटे पौधे जो आपके बचपन में आपको दिखाई देते थे, अब नहीं दिखाई देते हैं। जैसे एक होता था भंगरैला, एक होती थी घास, एक होती थी पत्थर पथरी, जिसको पत्थर के आसपास हरे रंग की घास दिखाई देती थी, वह जो है पत्थर पर फैली रहती थी, पथरी पथरी जिसको कहा करते थे। ऐसे ही पहले ज़माने में लोग सावा, कोदो ये सब चीज़ें खाते थे, अब सावा और कोदो चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं। ऐसे ही पहले की चावल की प्रजाति थी आदम चीनी, कुंवारी, पुन्नी, है ना, ये भी बहुत कम रह गई हैं। तो इस तरीके से हमारे जो है आसपास के पेड़ पौधे भी नष्ट हो रहे हैं। कर्नाटक के जंगलों में चंदन के वृक्ष गायब हो रहे हैं। तो इस तरीके से हमें हमारी भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। और जब भी आप जंगल या वन कटते हैं तो उसमें रहने वाले जीव जंतु प्रभावित होते हैं, तो उनकी भी कमी में उनका प्राकृतिक आवास नष्ट होता है, तो उनके भी अस्तित्व पर संकट बन जाता है।
तो आइए हम लोग देखते हैं कि जैव विविधता किन किन कारणों से नष्ट हो सकती है। तो जैव विविधता नष्ट होने के दो कारण हैं, प्राकृतिक कारण और मानव जनित कारण। तो सबसे पहले हम लोग प्राकृतिक कारणों को देखते हैं कि प्राकृतिक ऐसे कौन कौन से कारण हैं कि जैव विविधता नष्ट हो रही है। यूँ तो एक दशक में एक जाति का विलोपन का लक्ष्य माना जाता है कि प्राकृतिक रूप से मानव क्षति न पहुंचाए तो एक दशक में एक जाति विलुप्त हो जाती है। प्रति दशक एक जाति की दर से जैव विविधता नष्ट होती है। प्राकृतिक कारणों में आइए देखिए, सबसे पहला है महाद्वीपीय विस्थापन। नंबर एक आप डाल सकते हैं महाद्वीपीय विस्थापन। महाद्वीपों का जो विस्थापन होता है धरती की बनावट की वजह से, वह भी जैव विविधता को नष्ट करती है। प्लेट विवर्तन की अलग अलग प्लेट है, सबको पता है, प्लेटों का अपना संरचना फिट होती रहती है, तो वो प्लेट जब हिलते डुलते हैं तो तमाम तरह की प्राकृतिक आपदाएं आती हैं। तो प्लेट प्लेट विवर्तनिकी की वजह से भी प्राकृतिक कारण है यह जैव विविधता के नष्ट होने का। ज्वालामुखी अगर आ गया किसी इलाके में तो उस इलाके में लावा मैग्मा इतना ज़्यादा निकलेगा, धूल भरी धुएँ इतने ज़्यादा जा करके, तो उस इलाके की जैव विविधता को ज्वालामुखी का गरम गरम लावा नष्ट कर देता है। चक्रवात आते हैं तो पेड़ पौधे गिरते चले जाते हैं, पशु पक्षी अपनी जान बचाते हैं, तो चक्रवात भी जैव विविधता को नष्ट करता है। जलवायु परिवर्तन, तेज़ी से जलवायु परिवर्तन हो जाता है तो जिस जलवायु में रहने वाले उस जलवायु के आदि पेड़ पौधे जीव जंतु भी नष्ट हो जाते हैं, है ना। कहा जाता है कि डायनासोर जलवायु परिवर्तन की वजह से ही गायब हुए होंगे। बाढ़, बाढ़ जब आती है तो जैव विविधता को नष्ट करती है। भूस्खलन, इसी तरीके से भूकंप। सबसे महत्वपूर्ण है वनाग्नि। कभी-कभी जंगलों या में आग लग जाती है, स्वतः आग लग जाती है या किसी अन्य तरीके से घर्षण की वजह से आग लग जाती है, तो पूरा जंगल के जंगल जो है हजारों हजारों किलोमीटर जंगल आग से जल करके नष्ट हो जाते हैं। अभी ऑस्ट्रेलिया में एक आग लगी थी तो आपने देखा होगा कि लाखों जीव, तरह तरह के जीव जो है आग में झुलस करके मर गए। तो इस तरीके से आपने देखा, इसको आग को बुझाने में बड़ी ही मेहनत करनी पड़ी वहाँ की सरकार को, किसी न किसी तरीके से आग पर काबू पाया गया। तो वनाग्नि जब स्वयं लग जाती है तो जैव विविधता भी नष्ट होती है। जितनी भी प्राकृतिक आपदाएं हैं, जब वह एक सीमा से अधिक जब आती हैं तो वह जो किसी न किसी तरीके से जैव विविधता को नष्ट करती हैं। तो प्राकृतिक कारण हो गए। अब दूसरा कारण है मानवजनित कारण। देखिए, मानव ने सबसे ज़्यादा प्रकृति का ही दोहन किया है और उसको नुकसान पहुंचाया है। मानव ने जीव जंतुओं के प्राकृतिक आवास का विनाश किया है। किस लिए विनाश किया? मानव सामाजिक प्राणी है तो ज़्यादा से ज़्यादा, इसके अलावा वह जहाँ खेती करने के लिए तेज़ी से जंगलों को काटा तो जीव जंतुओं का जो है वह प्राकृतिक आवास का विनाश किया, जंगलों को काट के खेत बना लिया, उन पर खेती करने लगा, उन पर कब्जा करने लगा। इस तरीके से प्राकृतिक आवास का विनाश किया और जीव जंतुओं के अस्तित्व के लिए खतरा बन गया। आवास का विखंडन, किसी भी प्राकृतिक वास स्थल में उसका, उसको नष्ट करना ही आवास विखंडन था। जब आप जंतुओं के रहने वाले आवास उनके घर को ही नष्ट कर देंगे तो जाहिर सी बात है कि जानवर आपके बस्ती में आना शुरू कर देंगे। यहीं से शुरू हुआ मानव पशु संघर्ष। मानवों ने कई बार अपने उन पशुओं को जो उनकी बस्ती में आया उनको मार डाले, या कई बार शिकार करने के लिए मार डाले, कभी कभार झूठे आनंद के लिए उनको मार डाले, कभी चमड़े का जूता और उनकी सींग और उनसे उनसे बनने वाली दवाओं के लिए उनका हत्या करते चले गए और इतनी ज़्यादा शिकार किए जीव जंतुओं का कि आज उनका अस्तित्व ही समाप्त हो चुका है। तेज़ी से होने वाले औद्योगिकीकरण ने भी जैव विविधता को नष्ट किया। जगह जगह लगने वाले उद्योग, कल कारखाने ने भी बड़े पैमाने पर जंगलों की सफाई की, जंगलों को नष्ट किया और इसकी वजह से जैव विविधता भी नष्ट हुई। कृषि कृषि ने भी, कृषि के विस्तार ने भी जैव विविधता को नष्ट किया। संरचना निर्वनीकरण, वनों के अंदर जा कर के वनों को हल्का कर देना, बीच बीच में से काट के लकड़ियाँ निकाल लेना, तो जो सघन वन थे उनका जो है निर्वनीकरण करना, उन, उनको नष्ट करने की वजह से भी जैव विविधता नष्ट हुई। प्रदूषण तो आज जैव विविधता नष्ट होने के सबसे बड़े कारणों में है। मानव द्वारा फैलाए प्रदूषण की वजह से भी तमाम जैव विविधताएं नष्ट हुई। अब आपको तितलियां उड़ती हुई बड़े बड़े पंखों वाली नहीं दिखाई देती होंगी, अब आपको जुगनू नहीं दिखाई देते होंगे, अब आपको गिद्ध नहीं दिखाई देते हैं। ये सब प्रदूषण की वजह से नष्ट हो गए। आजकल गौरैयों के अस्तित्व पर संकट बना हुआ है। ये सब हमारी अंधाधुंध विकास की वजह से होने वाले प्रदूषण की देन है कि हम ऐसे तमाम धरती को सुंदर बनाने वाले कीट पतंगों, जीव जंतुओं को अपने बीच से खो दिए। विदेशी प्रजातियों का प्रवेश, मानव ने अपने परंपरागत बीजों को छोड़ करके जब से हाइब्रिड बीज मंगवाए हैं, उन्हीं के साथ आने वाली विदेशी प्रजातियों ने स्थानिक प्रजातियों का स्थान ले लिया है या उनको नष्ट किया। उन्हीं के साथ एक गाजर घास आई थी उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में, जिसके बारे में अभी बताया था मैं। तो यह जो है कृषि के लिए, अस्तित्व के लिए खतरा बनी हुई है। इसी तरह लेंटाना भी था और जलकुंभी। जलकुंभी जिस जल में हो जाती है ना, तो उस जल में रहने वाले जंतुओं का सांस लेना भी दुर्भर हो जाता है। ये सब जैव विविधता के नष्ट होने के कारण हैं। आइए हम बात करते हैं कि जैव विविधता का कैसे संरक्षण किया जाए। इसके पहले हम लोग बात करेंगे संकटग्रस्त प्रजातियों के बारे में। हमारे जैव विविधता नष्ट होने की वजह से कितनी प्रजातियां संकटग्रस्त हो गई हैं, इनके बारे में हम डिटेल से आज अध्ययन करेंगे जैव विविधता के पाठ में। देखिए, एक संगठन है IUCN। IUCN जो है एक लाल सूची जारी करता है जिसको रेड डाटा बुक कहते हैं। इसमें दुनिया भर के प्रजातियों का अध्ययन किया जाता है और ऐसी प्रजातियां चाहे जीव की हों, चाहे वनस्पतियों की हों, चाहे जंतुओं की हों, उनको लाल रंग के या गुलाबी रंग के पन्ने पर लिखा जाता है कि ये भैया ये जो जातियां हैं इनके ऊपर संकट है, ये विलुप्त हो गई हैं, इनके संरक्षण की आवश्यकता है। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि IUCN क्या है। IUCN international union for conservation of nature, आ ई से आई से इंटरनेशनल, यू से union for conservation of nature, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ, इंटरनेशनल से अंतर्राष्ट्रीय, नेचर से प्रकृति, कंजर्वेशन से संरक्षण और यूनियन से संघ, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ है। इसका शॉर्टकट में हम लोग कहते हैं IUCN, है ना, international union for conservation of nature. देखो, ये अक्टूबर 1948 में एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन स्थापित किया गया। कहाँ स्थापित किया गया कोई आपसे पूछे तो फाउंटेन ब्लू, फाउंटेन ब्लू नामक जगह पे, जो कि फ्रांस की एक जगह है, इस अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की स्थापना किया गया, है ना। इसका मुख्यालय वर्तमान में कहाँ कहीं अगर आपसे पूछ ले कि भाई बताइए कि IUCN का मुख्यालय कहाँ है, तो ग्लैंड नामक शहर में, स्विट्जरलैंड के ग्लैंड नामक शहर में IUCN का मुख्यालय है। और वर्तमान में इसकी जो महानिदेशक हैं doctor Bruno Oberle, doctor Bruno Oberle IUCN के महानिदेशक हैं, डायरेक्टर जनरल हैं। यह जुलाई 2020 से अपने पद पर हैं। IUCN का उद्देश्य क्या था? देखिए, IUCN का उद्देश्य है कि प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए समर्पित एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। या जितने भी प्राकृतिक संसाधन, चाहे जैविक हों चाहे वनस्पतिक हों, है ना, इनके संरक्षण के लिए यह काम करती है संगठन। और यही नहीं, इसके सदस्य दुनिया भर के लोग हैं, कई देश हैं, सब मिल करके IUCN के बारे में और ये पूरी दुनिया से जो प्राकृतिक संसाधनों का विनाश हो रहा है उसके संरक्षण के लिए काम करती है। देखिए, IUCN जो है अकेले नहीं काम करती है, कई संगठनों को मिलाकर काम करती है। तो मैं जैसे बात कर रहा था कि जिन प्रजातियों पर संकट है तो IUCN एक किताब जारी करती है, रेड डाटा बुक या लाल सूची या रेड लिस्ट जिसको बोलते हैं। यह 1948 में उसकी स्थापना जरूर हुई है, लेकिन यह उन्नीस से अध्ययन करके वर्ष उन्नीस से IUCN जो है वैश्विक प्रजाति कार्यक्रम, एक और प्रोग्राम है global species programme, global species programme जिसको जीएसपी कहेंगे, तथा प्रजाति उत्तरजीविता आयोग, इन अन्य दो संगठनों के साथ मिल करके उन्नीस सौ तिरसठ से रेड लिस्ट जारी कर रही है, है ना। रेड लिस्ट जब जारी करती है तो इसमें वैश्विक स्तर पर पशु और पादप प्रजातियाँ, देखिए मैं जंतु और पादप पेड़ पौधों दोनों की बात कर रहा हूँ, है ना, कि इसमें कौन कौन सा संकटग्रस्त है उसका आकलन करती है, बताती है भाई किसको इंडेंजर्ड माना जाए, खतरे में माना जाए, किसी को माना जाए क्रिटिकल माना जाए और किसके संरक्षण की आवश्यकता, इस तरीके से एक जो है सूची जारी कर देती है, जिससे उनको उनके संरक्षण में मदद मिलती है। देश जागरूक होते हैं भाई यह अगर हम नहीं चेतेंगे तो यह चीज़ यहाँ से नष्ट हो जाएगी। यही IUCN का काम है। तो IUCN क्या करती है भाई, उन्नीस सौ तिरसठ से ग्लोबल स्पेसीज प्रोग्राम जीएसपी और प्रजाति उत्तरजीविता आयोग स्पेसीज सर्वाइवल कमीशन, दो अन्य संगठनों के सहयोग से रेड लिस्ट लाल सूची जारी करती है, जिसमें नष्ट होने के कगार पर पहुंच चुके जंतु और पौधों के बारे में एक आकलन प्रस्तुत करती है, जिससे उनके बारे उनके संरक्षण के करने के लिए योजनाएं बनाने में बहुत मदद मिलती है। ठीक है, ये थी रेड डाटा बुक। सवाल इसमें आता है अक्सर परीक्षा में कि रेड डाटा बुक में संकटपन्न प्रजातियों को किस रंग से दिखाया जाता है, तो गुलाबी रंग से दिखाया जाता है। यूं तो देखा जाए पर कोई विघ्न बाधा ना पड़े तो पारिस्थितिक तंत्रों से प्रति दशक एक जाति विलुप्त हो जाती है। अभी मैं बता रहा हूँ ना, एक दशक में एक जाति अपने आप नष्ट होती है। वर्तमान में प्रतिवर्ष सौ से लेकर के हजार तक विविध जीव जातियां उपजातियां विलुप्त हो रही हैं, लेकिन आज इतना ज़्यादा इनका विनाश हो गया है कि एक वर्ष में अनुमान लगाया जा रहा है कि सौ से लेकर के एक हजार तक अलग अलग जीव जंतु जातियां उनकी उपजातियां विलुप्त हो विलुप्त होती चली जा रही हैं। सौ वर्ष में पचास परसेंट प्रजातियां नष्ट हो जाएंगी। अगले सौ वर्ष में माना जा रहा है कि दुनिया भर से पचास प्रतिशत जंतुओं की और पचास प्रतिशत वनस्पतियों की जातियां पूरी तरीके से विलुप्त हो जाएंगी, नष्ट हो जाएंगी, गायब हो जाएंगी, आपको देखने तक को नहीं मिलेंगी। तभी आपने देखा, इसलिए आपको भाई प्रकृति के संरक्षण के लिए आगे आने की जरूरत है ना? आइए कुछ और तथ्यों को देखते हैं। रेड डाटा बुक क्या होता है भाई? IUCN द्वारा 2020 तक एक लाख साठ हजार प्रजातियों की पहचान कर पहचान की गई और उनके बेहतर संरक्षण एवं परिरक्षण का लक्ष्य रखा गया। 2020 तक एक लाख साठ हजार प्रजातियों को उसने जाना पहचाना, उनके आंकड़े जुटाए, है ना, ये कहाँ पाई जाती हैं, इनका संरक्षण कैसे किया जाए, कितनी संख्या में उपस्थित है, ये करके। और ये सवाल आ जाता है कि एक कितने प्रजातियों पर अध्ययन किया, तो 2020 तक एक लाख साठ हजार प्रजातियों पर IUCN ने अध्ययन किया है और उनमें से IUCN ने अब तक एक लाख बारह हजार चार सौ का आकलन किया है।
उन्होंने आकलन करके बताया है कि भाई तीस हजार प्रजातियां विलुप्ति के कगार पर हैं, विलुप्त नहीं हुई हैं लेकिन अब वह जो है विलुप्त होने के एकदम निकट हैं और समाप्त हो जाएंगे। IUCN ने भारत की कुल नौ सौ पंचानवे प्रजातियों को लाल सूची में शामिल किया है। IUCN ने भारत की कुल नौ सौ पंचानवे प्रजातियों को, अगर ये सवाल अगर आपसे आ जाए भारत की कितनी प्रजातियां रेड डाटा बुक में शामिल हैं, तो नौ सौ पंचानवे प्रजातियां रेड डाटा बुक में शामिल हैं। देखिए अभी हाल ही में एक परिवर्तन हुआ था जिसलिए क्वेश्चन बन जाता है कि सात पक्षी जो भारत के थे वो विलुप्त होने के कगार पर हैं, है ना। पहले एक सौ तिहत्तर पक्षी थे रेड डाटा बुक में, इनमें से एक सौ तिहत्तर पक्षी केवल थे डाटा बुक में। अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह में सात पक्षियों को जोड़ करके अब ये संख्या एक सौ अस्सी हो गई है। तो कितने पक्षी जो है रेड लिस्ट में शामिल हैं भारत के, तो एक सौ अस्सी पक्षी जो है रेड लिस्ट में, IUCN के रेड लिस्ट में भारत के जो एक सौ अस्सी पक्षी शामिल हो गए हैं। देखो IUCN जो है ना, जो अपनी रेड डाटा बुक जारी करती है ना, उसमें नौ वर्गों में जीव जंतुओं और वनस्पतियों को नौ प्रकारों में बांट दिया है। नौ वर्गों में बांट करके उनके बारे में आकलन प्रस्तुत करती है। तो आइए देखते हैं कि नौ प्रकार कौन कौन से हैं। पहला प्रकार है आपका एक्सटिंक्ट। एक्सटिंक्ट यानी विलुप्त, ऐसे जीव जंतु जो दुनिया से गायब हो गए हैं, न अपने प्राकृतिक आवास पर कहीं भी ये पिछले पचास वर्षों से दिखाई नहीं दिए हैं। ऐसे जीव जंतुओं और वनस्पतियों को विलुप्त श्रेणी में रखा गया, यानी एक्सटिंक्ट में, एक्सटिंक्ट मतलब गायब हो गया, इसलिए इनको शॉर्ट फॉर्म में ई एक्स से दिखाया जाता है, है ना। ऐसे जीव जंतु जो पचास वर्षों से अपने प्राकृतिक आवास में देखे न गए हों, उनको विलुप्त मान लिया गया धरती से, है ना। तो आइए वो कौन कौन से जीव थे। अक्सर ये इसके बारे में एक प्रश्न बन जाता है कि विलुप्त जाति में कौन है? डायनासोर। पता है डायनासोर पर कितनी फिल्में आई, Jurassic Park, dinosaur, mammoth, dodo, giant mao, Tasmanian भेड़िया, क्यूबन, लाल तोता, अंटार्कटिक भेड़िया, रोड्रिग्यूज कछुआ, ब्लू बक, र्यूकस किंगफिशर, ये सब गायब हो चुके हैं, दुनिया में अभी दिखाई नहीं देते हैं, ठीक है ना। इसलिए इनको जो है ई एक्स श्रेणी में, एक्सटिंक्ट श्रेणी में रखा गया है। जो रेड डाटा बुक का गुलाबी पन्ना होगा ना, इन इन जीव जंतुओं के आगे, इन जीव जंतुओं के आगे निशान लगा दिया जाएगा और लिख दिया जाएगा ई एक्स। ई एक्स से हम समझ जाएंगे एक्सटिंक्ट यानी गायब हो गए, अब ये दुनिया में दिखाई नहीं देते। आपको डायनासोर अब कभी देखने को नहीं मिलेगा सिवाय फिल्मों के। एक फिल्मों में भी उनके हड्डी का जो अवशेष पाया गया तो उससे कंप्यूटर से स्ट्रक्चर बना करके शो किया गया था। आइए दूसरा प्रकार है हम्म। दूसरे प्रकार से पहले भारत से पूछ दे, भारत के प्रमुख विलुप्त जानवर कौन कौन से हैं बताइए। तो भारत के प्रमुख विलुप्त जानवर हैं भारतीय आरोच, एशियाई चीता, गुलाबी सिर वाली बत्तख, सुंदरवन में पाने जा, पाया जाने वाला बौना गेंडा, ये सब भारत से विलुप्त हो चुके हैं, वे दिखाई नहीं देते हैं, है ना। विश्व संरक्षण मॉनिटरिंग केंद्र W C M C world conservation monitoring centre के अनुसार पिछले 400 सालों में 533 प्रकार की जंतु प्रजातियां और इससे 101 कम 434 प्रकार की वनस्पतियां नष्ट हो गई हैं। वनस्पतियां कम नष्ट हुई, जीव जंतु ज़्यादा नष्ट हुए हैं। 434 में 100 जोड़िएगा तो 534 होगा, उससे एक कम कर लीजिएगा 533। 533 जंतु प्रजातियां और 434 पादप प्रजातियां विलुप्त हो गई हैं। IUCN जो दूसरा प्रकार रखता है वो कहता है भाई वो तो पूरी तरीके से विलुप्त है, दुनिया में कहीं नहीं पाए जाते हैं। और ये क्या है आपका प्रकार, वन से विलुप्त, हम्म? वन से विलुप्त, एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड। देखिए लिखा है अंग्रेजी में extinct in the wild, shortcut में ई डब्ल्यू कहा जाता है। ऐसी जातियां जो अपने प्राकृतिक आवास से विलुप्त हैं, वन में नहीं दिखाई देंगी, लेकिन उनको बचाने के लिए उनको चिड़ियाघर में ले जाकर रख दिया गया है या कृत्रिम आवास बना करके उनको रख दिया गया ताकि वो बची रहें, लेकिन ये वन में एक भी आपको जीव नहीं मिलेगा, तो उनको वन से विलुप्त कहा गया, एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड. लेकिन कहाँ मिल जाएंगे आपको, चिड़ियाघर या कृत्रिम आवास में जो मानव ने बनाया है उनके संरक्षण के लिए, उसमें वे मिल जाते हैं, जहाँ उनका प्रजनन करा करके फिर वापस उनकी संख्या बढ़ाने की कोशिश की जाती है। तीसरा है प्रकार अति संकटग्रस्त प्रजातियां, अति संकटग्रस्त प्रजातियां, है ना। अच्छा, ये वन से विलुप्त में कुछ एम्फीबियन, कुछ मेढक थे जो नष्ट हो गए हैं, मतलब खत्म हो गए हैं, उनकी संरक्षण की बात होगी, जिसका नाम मैं अलग से नोट करवा दूंगा। अति संकटग्रस्त प्रजातियां, ऐसी प्रजातियां देखिए जो पिछले 10 साल में जिनकी संख्या में 90% की कमी हो गई, पिछले 10 साल में उनकी संख्या में 90% से कम होगी और उनकी कुल मौजूदा संख्या 250 से कम है और अगले 3 साल में 25% कम हो जाएंगे, है ना, और 50 ही सदस्य उनके बचे हुए हैं। ऐसी प्रजातियों को अति संकटग्रस्त प्रजातियां बोलते हैं, क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पेसीज कहा जाता है। सी से और आर से क्रिटिकली इंडेंजर्ड रख दिया गया है। ये बहुत एकदम वन से विलुप्त होने के कगार पर, अगर हम लोग नहीं चेतेंगे तो ये अपने प्राकृतिक आवास से गायब हो जाएंगी, फिर इनको ले आकर के चिड़ियाघर में 10-100 पीस में ला के रखना पड़ेगा, अपने प्राकृतिक आवास में नहीं दिखाई देंगी। लगभग इसमें से बहुत तो गायब ही हो चुकी हैं, केवल आंकड़ों का खेल रह गया। अति संकटग्रस्त प्रजातियां, यह इन्हीं को बचाने की कोशिश करने की जरूरत है। आइए देखते हैं वन से विलुप्त होने के कगार पर कौन कौन सी जातियां हैं। ये क्रिटिकली, ये भी जब रेड डाटा बुक में जहाँ भी ये लिखे रहेंगे इनके आगे CR लिखा रहेगा। CR से हम समझ जाएंगे यह जो है जातियाँ जो है वन से विलुप्त होने के कगार पर एकदम एकदम किनारे खड़े अब विलुप्त हो जाएंगे, ये स्थिति है। जब नाइन्टी परसेंट की कमी आई है इनके उसमें। तो आइए इसमें देखते हैं कौन कौन से जीव हैं। मुख्य रूप से देखिए pygmy hog, pygmy hog एक तरह का सुअर है जो कि छोटे छोटे बड़े बड़े घासों में पाया जाता, छोटे आकार का सुअर था, अब ये नष्ट होने के कगार पर है। जंगली उल्लू, भारत में राजस्थान में पाए जाने वाली चिड़िया, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये भी नष्ट होने के कगार पर है। जेरडान कारसर, ये भी नष्ट होने की कगार पर है, एकदम वन से विलुप्त होने के कगार पर, अब नहीं दिखाई देंगे अपने प्राकृतिक आवास में। वाइट, वाइट बेलीड हेरान है, हिमालयन बटेर है, गंगा में पाए जाने वाली शार्क थी, पांडिचेरी की शार्क थी, साइबेरियन क्रेन है, गिद्ध है। अब आप कहेंगे गिद्ध तो विलुप्त हो गए, नहीं जी, गिद्ध देखे गए हैं सतपुड़ा के जंगलों में, गिद्धों की एक प्रजाति पाई गई है, लेकिन नाम मात्र की, दो चार दस यही स्थिति है और ये समाप्त होने के कगार पर। गिद्धों के बारे में बहुत से प्रश्न बने हैं परीक्षाओं में कि गिद्ध क्यों नष्ट हो गए, तो जो है हम गिद्ध क्या थे, प्रकृति के सफाई कर्मी थे, ये मरे हुए जीवों को, जंतुओं को खाते थे, बड़े आकार के जंतुओं को, हाँ, तो ये खाते थे। और यह जो है, लेकिन क्या जब हमने जंतुओं को दर्द निवारक दवाएं से डाइक्लोफिनेक देना शुरू कर दिया, तो डाइक्लोफिनेक जानवर के दर्द के लिए हमने दे दिया। अब वो डाइक्लोफिनेक उसकी आंत में था और गिद्ध ने जब उस जानवर को खाया मरने के बाद, तो वही डाइक्लोफिनेक गिद्ध के शरीर में पहुंच गया। नतीजा क्या हुआ, गिद्ध को कैंसर हो गए, उनको हार्ट की बीमारी हुई और गिद्ध धीरे धीरे जो है समाप्त हो गए, उनकी आंतें सड़ गई थी और गिद्ध समाप्त होने लगे। इस प्रकार से बहुत बड़ी संख्या में गिद्ध दुनिया से गायब हो गए। लेकिन इनकी कुछ प्रजातियां देखी गई हैं, हाँ, इसलिए इनको एकदम कगार, विलुप्त होने कगार पर है, विलुप्त हुए नहीं हैं, ये जान जाइएगा आप लोग। घड़ियाल है, घड़ियाल साफ पानी में पाया जाने वाला जीव था, समाप्त हो रहा। भारतीय चीता गायब हो गया। उड़ने वाली नामदफा गिलहरी, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान में गिलहरी पाई है। देखो उड़ती नहीं है यह, यह एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर इतना जोर से छलांग लगाती है जिसे उड़ने का आभास कराती है, है ना। ये अति संकटग्रस्त प्रजातियों में अगर हम नहीं चेतेंगे तो ऐसे विविध प्रकार के जीव हम छोड़ देंगे, खो देंगे। ब्रोनियन ओरांगुटान था, पैंथेरा था, वेस्टर्न गोरिल्ला था, ईस्टर गोरिल्ला था, शेर जैसी पूंछ वाला बंदर, लायन टेल मकाक, है ना, अब ये गायब हो रहा है, है ना। वनस्पतियाँ मैं बता रहा था ना अभी, सावा अब नहीं दिखती है आपको, पहले लोग सावा का चावल खाते थे। कोदो, फॉक्सटेल, देसी चावल, अब ये बीज ही नहीं मिलते। जौ भी अब कोई, जौ की भी कोई बुआई नहीं करता, जौ भी लोगों की डिब्बे में पहुंच चुका है, तो जौ भी समाप्त होने के कगार पर है, धीरे धीरे लोग जौ को भूल ही जाएंगे।
चौथा प्रकार है साथियों संकटग्रस्त प्रजातियां। लेकिन अति संकटग्रस्त नहीं है, ये संकट में है लेकिन अति संकटग्रस्त नहीं है। देखो अति संकटग्रस्त में 10 वर्ष में 90% की कमी आती है और संकटग्रस्त प्रजातियां में 10 परसेंट, दस वर्ष में 70% की कमी होती है और 20 वर्षों में 20% प्रजाति के विलुप्त होने का खतरा बना रहता है, वन से विलुप्त होने की संभावना। और हम नहीं चेतेंगे तो ये भी वन से गायब हो जाएंगे। आइए देखते हैं कौन कौन से हैं। फॉरेस्ट आउलेट, आप इन सब का नोट बना लीजिएगा। फॉरेस्ट आउलेट, नीलगिरी ताहर, सुनहरा लंगूर, पैंगोलिन, लाल पांडा, गंगा डॉल्फिन, एशियाई शेर, बंगाल टाइगर, इल्ड का हिरण, तिब्बत का एंटीलोप, मणिपुर का ब्राउ एटलर डियर, भारतीय बाइसियन, ये सब जो है संकटग्रस्त प्रजातियां हैं जिनको इंडेंजर्ड खतरे में कहा जाता है, इसलिए इनके आगे नाम के आगे EN लगा दिया जाएगा। अभी हाल ही ने हाल ही में IUCN ने ढोल एक जीव है जिसको एशियाटिक वाइल्ड डॉग या इंडियन वाइल्ड डॉग या रेड डॉग कहा जाता है, लुप्त प्राय श्रेणी में सूचीबद्ध किया है। इसलिए इस तथ्य को आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ढोल क्या है। ढोल, ढोल क्या है भाई? ढोल के बारे में देख लीजिए, एशियाटिक वाइल्ड डॉग है या इंडियन वाइल्ड डॉग है या लुप्त प्राय श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया है। वीडियो बहुत लंबा हो चलो चला है, चार जातियों के बारे में हमने बताया। <clears throat> इसी तरीके से बासमती, हाँ, पुन्नी, आदमचीनी, आदमचीनी चावल का प्रकार था, बहुत छोटे छोटे दाने होते हैं और बहुत सुंदर महकता। स्याह जीरा जिसको आप बोलते हो, काला जीरा, कुंवारी, ये सब जो है समाप्त होने के कगार पर हैं। के अड़सठ, मुड़ीलवा, सी तीन सौ छः एक गेहूं की वैरायटियां थीं जो कि समाप्त होने के कगार पर हैं। जौनपुरी, मक्का, देसी ज्वार, बाजरा, ये सब इन इंडेंजर्ड हैं, समाप्त होने के कगार पर नहीं, खतरे में जातियाँ चल रही हैं, इनका संरक्षण किया जा सकता है। क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है इसलिए अगले जो है पांच पार्ट हम अगले वीडियो में जारी करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, इन तथ्यों को नोट्स बनाइए, इनको याद रखिए, परीक्षा में बहुत ही काम में आएंगे आपके।